दोस्तों, आज से हम Answer Writing का प्रोग्राम भी स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके अंदर में हम डेली क्वेश्चन देखा करेंगे। इनसाइट सिक्योर के अंदर में जो हमारे क्वेश्चन डाले जाते हैं वहाँ से हम क्वेश्चन उठाया करेंगे और वहाँ से Daily Answer Writing practice के लिए उसका आंसर वगैरह देखा करेंगे। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन में क्या पूछा गया, क्या अप्रोच होनी चाहिए। काफ़ी सारे लोग काफ़ी समय से Answer Writing करते रहते हैं, लेकिन उनको जो बेसिक इंट्रिकेसीज होती हैं Answer Writing की वो समझ नहीं आती। उसके बाद वो एक एवरेज आंसर लिखते हैं और उसके बाद फिर एवरेज मार्क्स मिलते हैं Mains के अंदर। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम Answer Writing स्टार्ट करेंगे और इसके अंदर स्टार्टिंग के अंदर में तो हम काफ़ी कम क्वेश्चन वन के करीब में लेके चलेंगे। अगर आपका रिस्पांस अच्छा रहता है, अच्छे तरीके से आगे चलता है, तो फिर हम इसमें नंबर ऑफ़ क्वेश्चन भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो उसके अनुसार इस, इसको हम आगे लेके जाएँगे। तो आपको बताना है आपको क्या इसमें इंटरेस्ट है, क्या आप देखना चाहते हो, तो उस हिसाब से हम इसको आगे देखेंगे। तो नीचे हमारे पास में कमेंट सेक्शन में या हमारा लाइक डिसलाइक का जो बटन है वहाँ पे आप बता सकते हो। इसके लिए हम हंड्रेड लाइक का टारगेट रखते हैं। हंड्रेड लाइक तक अगर हो जाते हैं तो आगे इसको इसी तरीके से कंटिन्यू रखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हमारा फर्स्ट जो क्वेश्चन है, प्लस एक और इन्फॉर्मेशन इसके साथ, इसकी जो आपको पीपीटी और पीडीएफ आपको जो मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर में और कमेंट सेक्शन के अंदर आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल का लिंक। ठीक है, जिन्होंने पहले ज्वाइन करके रखा है उनको तो वहीं मिल जाएगा, लेकिन जिन्होंने अभी ज्वाइन नहीं किया है उनको वहाँ पे लिंक मिलेगा। वहाँ पे पीपीटी और पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो और डेली के अनुसार Answer Writing आप खुद कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से आंसर देख सकते हो। प्लस इसमें काफ़ी मटीरियल भी आपको एक्स्ट्रा मिलेगा जो कि काफ़ी ज़्यादा रिसर्च से बनाया होगा, जो कि आपको नॉर्मल सोर्सेज के अंदर में नहीं मिलेगा। तो आज का हमारा क्वेश्चन है, discuss the problem being faced by rural worker dependent on Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. MNREGA के अंदर में जो भी हमारे रूरल ग्रामीण वर्कर जो काम कर रहे हैं उन, उनके द्वारा क्या प्रॉब्लम फेस की जा रही है, तो यहाँ पे पूछा गया डिस्कस करो इस चीज़ को। अब इसके अंदर में इसकी जो अप्रोच होगी क्वेश्चन की, इसका जो मेन सेंट्रल थीम है वो पूछा गया है रूरल वर्कर, उनको क्या प्रॉब्लम आ रही है। उसके अलावा यहाँ पे ये नहीं बोला गया कि उनके सॉल्यूशन वगैरह दो, इसमें सॉल्यूशन कहीं भी नहीं बोला गया। तो काफ़ी सारे, जैसे आप देखोगे जो भी इनसाइट के प्लेटफॉर्म के ऊपर देखोगे, काफ़ी सारे बच्चों के द्वारा लिखा गया है। उनके अंदर में या तो वो इंपॉर्टेंस, नरेगा की इंपॉर्टेंस उसको लिखे जा रहे हैं क्योंकि वो यहाँ पे लिखना नहीं है। दूसरा वे फॉरवर्ड के अंदर में काफ़ी सारे लंबे चौड़े सॉल्यूशन देख रहे हैं, जो कि सॉल्यूशन भी इसके अंदर में नहीं पूछे हुए हैं। अगर आपने देने हैं तो आप दो तीन लाइन के अंदर दो। सेंट्रल थीम जो क्वेश्चन की है वो है प्रॉब्लम, रूरल जो वर्कर है उनके द्वारा क्या प्रॉब्लम फेस की जा रही है जो कि मनरेगा के ऊपर में डिपेंडेंट होते हैं, वो हमारी सेंट्रल थीम है। और 250 वर्ड इसमें बोला गया है, इसका मतलब ये हमारे पास में 15-20 नंबर का क्वेश्चन आ रहा है। अब इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि इसमें मटीरियल काफ़ी कम देखने को मिलेगा, जो नॉर्मल सोर्सेज के अंदर होते हैं और जिनको उतनी ज़्यादा उसके अंदर में रिसर्च नहीं है उनको काफ़ी कम मटेरियल इसमें मिलेगा। तो मेन इसकी सेंट्रल थीम है प्रॉब्लम क्या फेस की जा रही है रूरल वर्कर, हम उसको एड्रेस करने की कोशिश करेंगे। अगर आप उसको एड्रेस करते हो तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। अदरवाइज सिग्निफिकेंस के ऊपर, वे फॉरवर्ड के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हो, वर्कर के लिए जॉम्बी राइटिंग कर रहे हो, मैं आगे बताऊंगा जॉम्बी राइटिंग क्या होती है, तो फिर आप इसके, इसके अंदर में आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे।
तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन के अंदर अगर बात करते हैं तो इंट्रोडक्शन का मतलब होता है आपने पूरे टॉपिक को इंट्रोड्यूस करना है। इंट्रोडक्शन का ये मतलब है कि आपने टॉपिक को समझ लिया है, अब आप इसको कंसोलिडेट करके आप बताओगे कि क्या आप, आपने इसमें समझा, एक्चुअल के अंदर में क्या आपको समझ आया इसमें। तो उसके लिए क्या किया जाएगा, हमने यहाँ पे बताया जो मनरेगा स्कीम है इसको 2005 में लॉन्च किया गया और इसका पर्पज़ क्या था, लिवलीहुड सिक्योरिटी प्रोवाइड करवानी थी कि इसको रूरल इंडिया के अंदर में पुअर हाउस होल्ड को। तो क्वेश्चन के अंदर में जिस तरीके से लिखा गया है कि रूरल वर्कर, तो हमने मनरेगा को कनेक्ट करके बता दिया रूरल वर्कर के साथ में, ठीक है, इनके साथ में कनेक्ट किया और इसमें यह भी बता दिया हंड्रेड डेज़ का वेज गारंटी प्रोग्राम बोला गया है इसमें पर ईयर के अनुसार। इसमें और इन्फॉर्मेशन भी आप जोड़ सकते हो, लेकिन इंट्रो यहाँ तक आपकी काम आ जाएगी, ठीक है। और अगर आपको इसके बारे में ज़्यादा नॉलेज हो तो आप ये भी बता सकते हो। इसके चार पर्पज़ हैं, एक तो सौ दिन का प्रोग्राम, दूसरा ड्यूरेबल एसेट क्रिएट करनी है आपने, कुआं खोद देना कोई जिनका कोई काम आ सके, फिर सोशल इंक्लूजन करवाना है क्योंकि इसके अंदर में S C S T women उनके लिए बोला गया कि स्पेशल तरीके से प्रोविज़न किए जाएंगे। फिर पंचायती राज जो बॉडीज़ हैं उनको ऑटोनॉमी दी जाएगी ताकि उनको स्ट्रेंथन किया जा सके। अब इन्होंने अगर क्वेश्चन के अंदर पूछा होता कि आप मनरेगा स्कीम को इवेलुएट करो, तो आपने बताना था चारों पॉइंट के ऊपर कि चारों पॉइंट के ऊपर क्या क्या हुआ, क्या पीआरआई बॉडी एम्पावर्ड हुई या नहीं हुई, सोशल इंक्लूजन हुआ या नहीं हुआ। इन्होंने मनरेगा को इवेलुएट करने के लिए नहीं बोला है, तो क्वेश्चन के अंदर सिर्फ पूछा गया प्रॉब्लम बतानी है रूरल वर्कर, तो रूरल वर्कर सेंटर थीम होनी चाहिए। तो आप इनके ऊपर बातें नहीं करोगे यहाँ पीआरआई बॉडी स्ट्रेंथन नहीं हो रही, पीआरआई बॉडी स्ट्रेंथन नहीं हो रही, वो अच्छी बात है, लेकिन क्वेश्चन में नहीं पूछा गया कि पीआरआई स्ट्रेंथन हो रही, वो पूछ रहे वर्कर, तो आपको उसको जोड़ के देखना है कि अगर वो स्ट्रेंथन होती तो उससे क्या इफेक्ट होता। तो वो आपका आंसर होता है। आपने टू द पॉइंट पूछा क्या गया है वही चीज़ें लिखनी है। जॉम्बी राइटिंग का मतलब होता है जो आपको आता है वो आप डायरेक्टली उसको लिखते जाओगे। प्लस जॉम्बी राइटिंग का एक और मतलब होता है कि जो भी पॉइंट आपको आते हैं आप उनको बिना अरेंज किए हुए, उनको बिना कैटेगरी में बांटे हुए बस जॉम्बीज़ की तरह लिखते जाते हो कि उनको वेज नहीं मिल रही, वेज डिले मिल रही है, ठीक है, अलाउंस नहीं मिल रहा है, इस टाइप के आप बिना किसी पैटर्न के उनको डालोगे, उसको बोलते हैं जॉम्बी राइटिंग। तो ये आ गया इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन आपने कर दी, यहाँ तक आप इंट्रोडक्शन लिख सकते हो, या अगर ये भी पता है तो ये भी इंट्रोडक्शन के अंदर लिख सकते हो। अब आता है इसका, इसका जो मेन कोर है उसमें पूछा गया प्रॉब्लम, रूरल वर्कर के द्वारा क्या प्रॉब्लम फेस की जा रही है जो कि मनरेगा के ऊपर डिपेंडेंट है। अब जो मनरेगा के ऊपर वर्कर डिपेंडेंट है आपको कुछ चीज़ें उसके बारे में पता होनी चाहिए। एक तो वो अनस्किल्ड है, ठीक है, वो अनस्किल्ड वर्कर है, उस, उसके पास में कोई स्किल नहीं है। तो अगर मान लो आप अनस्किल्ड वर्कर हो तो अगर आप मनरेगा में दस साल भी काम करोगे तो आपको कोई सर्टिफिकेशन नहीं मिलेगी कि अगर आप फैक्ट्री में जाओगे और बोलोगे मैंने मनरेगा में दस साल काम किया है तो उसका मतलब आपको कोई बेनिफिट नहीं है उसके अंदर में, कोई सर्टिफिकेट नहीं मिल रहा है उसके अंदर में। तो फर्स्ट बात तो ये, इसके अंदर में प्रोग्राम जब चलाया गया था तो इंडिया उस समय गरीबी काफ़ी थी, दो हज़ार पाँच के अंदर में चलाया गया था। अब भी गरीबी हालांकि काफ़ी ज़्यादा है, मतलब आप बोल सकते हो फाइव, कुछ एस्टिमेट के अनुसार जो हमारी एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ पॉवर्टी है वो फाइव परसेंट के करीब है, और ऐसे जर्नल के अंदर में ट्वेंटी परसेंट तो पॉपुलेशन आप बोल सकते हो कि इंडिया की पॉवर्टी से जूझ रही है, अगर वर्ल्ड बैंक की डेफिनेशन लेंगे वन पॉइंट नाइन डॉलर के अनुसार अगर देखेंगे तो।
तो उसके अनुसार में मनरेगा ठीक था अगर आपने एम्प्लॉयमेंट देनी है, लेकिन अगर आपने देश को आगे लेके जाना है और देश को स्किल्ड बनाना है और एक तरीके से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0 उसकी तरफ आगे जाना है, तो उसके लिए ये काम नहीं आएगा। हमारे प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर में भी जब वो प्राइम मिनिस्टर बने थे 2014 के अंदर में, तो उनके द्वारा ही बोला गया था कि ये जो प्रोग्राम है ये गड्ढा खोदने के लिए बनाया गया है, मतलब इसमें कोई स्किल वगैरह नहीं दिया जा रहा। लेकिन गवर्नमेंट की कंपल्शन होती है, प्लस हमारी जो रियलिटीज़ हैं, सोशल रियलिटीज़ और इकोनॉमिक रियलिटी, उसके अनुसार मनरेगा कंटिन्यू है, बट इसमें अनस्किल्ड काम किया जाता है। एक बात हमें ये ध्यान में रखनी है, सौ दिन के लिए बोला गया आपको कि सौ दिन आपसे काम करवाया जाएगा, अगर और पंद्रह दिन के अंदर में आपको क्या दी दी वेज दे दी जाएगी, ठीक है। अगर आप लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हो, इसके फीचर इस तरीके से, जैसे सर्कल में बना के पंद्रह दिन के अंदर आप, आपको वेज दे दी जाएगी, ये बोला गया इसमें। प्रेजेंट में डीबीटी के द्वारा वेज वगैरह दी जा रही है, डायरेक्ट बेनिफिट आपको ट्रांसफ़र किया जा रहा है, तो उसमें बैंक अकाउंट का काम आ रहा है। और अगर आपको सौ दिन रोजगार नहीं दिया जाता तो क्या मिलेगा आपको, आपको वहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मिलेगा, ठीक है। और ये जो हमारे सौ दिन का रोज़गार है, आपको अगर मान लो इसके अंदर में रोज़गार दिया, उसके बाद में पंद्रह दिन से डिले हो रहा है पेमेंट देने के लिए, तो ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट आपकी वेज का उतना आपको कंपेंसेशन भी मिलेगी। तो ये कुछ इसके प्रोविज़न है। अब देखते हैं इनको क्या प्रॉब्लम आ रही है। फर्स्ट आ रही है मिनिमम वेज की इशू। गवर्नमेंट मिनिमम वेज के लिए बोल रही है हम मिनिमम वेज सबको प्रोवाइड करवाएंगे। उसका मतलब है पहले हमारे पास में, अभी तो हमारे पास में नया कोड आया हुआ है मिनिमम वेज के लिए, उससे पहले हमारे पास में 1948 का मिनिमम वेज का एक्ट हुआ करता था। उस एक्ट के अंदर में हमारे द्वारा बोला गया था कि लोगों को एक सर्टेन अमाउंट ऑफ लिमिटेड एक मिनिमम वेज मिलनी चाहिए, मतलब उससे ऊपर मिल सकती है लेकिन उससे नीचे नहीं मिल सकती। तो स्टेट के द्वारा भी स्टेट ने अपने अपने तरीके से डिसाइड किया हुआ है, सेंटर बस ये बोलता है कि इतना मिनिमम है, इसके बाद आप देख लो। डिफरेंट स्टेट के द्वारा मिनिमम वेज जो है, जैसे गुजरात के द्वारा 298 है, ये इनके द्वारा डिसाइड की गई है, मतलब मिनिमम वेज इन्होंने डिसाइड कर दी। लेकिन नरेगा की अगर वेज देखेंगे तो 194 रुपीज़। इसका मतलब यह है कि सरकार खुद अपने लॉ को वायलेट कर रही है। तो सरकार एक तरीके से शोषण कर रही है, एक्सप्लॉयटेशन कर रही है मनरेगा वर्कर का। तो जब आप बोलोगे आपको कम वेज मिलेगी, उसका क्या मतलब आ रहा है? अगर आपको कम वेज मिलेगी इसका मतलब आपकी परचेजिंग पावर कम होगी, ठीक है। आपको वन नाइन्टी फोर रुपीज़ मिल रहे हैं, आपको क्या करना है, एक तो परचेजिंग, अगर आपने मतलब फालतू की चीज़ें खरीदनी है इंजॉय के लिए, कोई कंज्यूमर गुड वगैरह खरीदनी है, उन गुड को अगर आप खरीदोगे तो क्या होगा, हमारी कंट्री के अंदर में डिमांड बूस्ट होगी। डिमांड बूस्ट होगी तो क्या हमारी जो मैन्युफैक्चरर हैं वो क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट शुरू करेंगे कि चलो डिमांड को पूरा करने के लिए और इन्वेस्ट करते हैं प्लांट में। इन्वेस्टमेंट करेंगे तो इन्वेस्टमेंट और डिमांड लेड ग्रोथ है इंडिया की, जो कि इन्वेस्टमेंट और डिमांड जो होती है वो मेन इंडिकेटर है जो कि ग्रोथ को ऊपर लेके जाते हैं। अगर इन्वेस्टमेंट डिमांड हाई होगी, जैसे प्रेजेंट समय के अंदर डिमांड काफ़ी ज़्यादा लो है, ठीक है, डिमांड लो है, इन्वेस्टमेंट भी कम ही कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट करने की ट्राई कर रही है। तो बेसिक मतलब डिमांड और इन्वेस्टमेंट कम है इकॉनमी के अंदर में। तो अगर मनरेगा के वर्कर को पैसे नहीं मिलेंगे तो ऑब्वियस सी बात है वो परचेज़ नहीं करेगा, परचेज़ नहीं करेगा तो वो हमारी इकोनॉमी के लिए भी खतरनाक होगा। दूसरा, इसको अपने सोशल सिक्योरिटी, जिसके अंदर में अगर बीमार वगैरह हो जाता है ये, तो उसके लिए इसको, इसके पास में कोई सिक्योरिटी होनी चाहिए। तीसरा, इसको अपनी एजुकेशन के ऊपर, अपने बच्चों की एजुकेशन, हेल्थ के ऊपर इन्वेस्ट करना है, तो वो सब चीज़ें ये नहीं कर पाएगा। तो बेसिक बात इसमें ये आई कि गवर्नमेंट खुद एक्सप्लॉइट कर रही है वर्कर को, ये आप लिख सकते हो इसके अंदर में, ठीक है। मिनिमम वेज, अनस्किल्ड जो एग्रीकल्चर लेबरर होते हैं स्टेट के अंदर में, स्टेट डिसाइड करती है अलग अलग स्टेट में अलग अलग मिनिमम वेज है, ठीक है, ये आपको बात ध्यान में रखनी है। और ये तो नॉर्मल मिनिमम वेज है जो फैक्ट्री वगैरह के हैं, स्टेट जो, जो है डिफरेंट डिफरेंट एम्प्लॉयमेंट के लिए अलग अलग वेजेस डिसाइड करती है, ठीक है। तो इसी केस के अंदर में एग्रीकल्चर लेबर जो अनस्किल्ड, मतलब आप कंपेयर कर रहे हो, ये तो मान लो फैक्ट्री वाले वर्कर हैं, अगर आपने कंपेयर करना है अनस्किल्ड एग्रीकल्चर लेबर तो उनको मिल, मिलता है लगभग three fifty rupees, three fifty rupees उनको मिलता है। मनरेगा के वर्कर को लगभग, इनको पहले 193 के करीब में मिलता था, अब 2020-21 के लिए बोला गया है 202 रुपये मिलेंगे। ये भी 202 सिर्फ बोला गया है, स्टेट के अंदर में वेरी करता है, ये डिफरेंट स्टेट में डिफरेंट हो सकता है, ठीक है। तो ऐसा बोला गया इनके द्वारा। तो पहली बात तो इनको वेज काफ़ी कम मिलता है। दूसरी बात वेरिएशन है वेजेस के अंदर में, जैसे महाराष्ट्र में तीन सौ नौ रुपये मिलेंगे, एमपी में एक सौ नब्बे रुपये मिलेंगे, तो ये भी इसमें वेरिएशन देखने को मिलता है और ये भी मिनिमम वेज एक्ट का हनन है, एक्सप्लॉयटेशन है। फिर वेज का जो रिवीजन किया जाता है, जैसे आपको बोनस मिलता है हर साल, तो इन्फ्लेशन जैसे इंक्रीज होती है तो थोड़ा थोड़ा उसमें रिवीजन करते हैं। एक तो उसको फ्रीक्वेंटली नहीं करते, हर ईयर के अनुसार उसका रिवीजन नहीं किया जाता, ठीक है। और अगर उसका रिवीजन भी किया जाता है तो उसको किया जाता है सीपीआई एग्रीकल्चर लेबर के अनुसार, जो कि बाबा आदम के ज़माने का इंडेक्स है, जो बड़ा आराम आराम से ऊपर जाता है। इसका मतलब ये है कि जितनी ज़्यादा इन्फ्लेशन होगी उतना आपको रिवीजन मिलना चाहिए, लेकिन उतना इसमें नहीं मिल पाता। इसीलिए रिकमेंड किया गया कि सीपीआई रूरल उसको यूज़ किया जाए वेज के रिवीजन के लिए, जब इन वर्कर का रिवीजन किया जाता है। फिर वर्कर को पेनलाइज किया जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव, अगर इनको बोला गया कुछ कागज़ वगैरह देने के लिए, लास्ट ईयर आपको कितनी पेमेंट मिली उसका ऑडिट करवा के आप हमारे पास में रिपोर्ट सबमिट करो, ठीक है। तो इस टाइप की अगर चीज़ें इनके द्वारा नहीं हो पाती तो इनको एडमिनिस्ट्रेटिव लैब्स के लिए इनकी वेज वगैरह रोक दी जाती है, तो वो काम किया जाता है वर्कर के साथ में। फिर बैंकिंग, बैंकिंग सेक्टर काफ़ी ओवर क्राउडेड है, काफ़ी कम बैंक हैं, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा ह्यूजली क्राउडेड देखने को मिलता है जब मनरेगा, मनरेगा के वर्कर जो हैं वो वेज लेने के लिए जाएंगे। अगर क्राउडेड होगा तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ जाओगे, अपना आधा दिन लगा के वेज लेके आओगे, उतने में तो आपकी आधे दिन की रोज़गार वो चला जाएगा। तो ये था हमारा फर्स्ट पॉइंट जिसके अंदर में वेज, वेज से रिलेटेड क्या प्रॉब्लम आ रही है। हमने जो पॉइंट लिखने हैं हमने दो हेडिंग में लिखने हैं, एक लिखने हैं पेमेंट के अंदर, पेमेंट में क्या प्रॉब्लम आ रही है, दूसरा लिखेंगे लेबर मार्केट में क्या इफेक्ट हो रहा है। पेमेंट के अंदर में फर्स्ट पॉइंट आ रहा है मिनिमम वेज, इसको लिखेंगे, और मिनिमम वेज के अंदर में पांच पॉइंट लिख दिए हमने, चार पॉइंट लिखे मिनिमम वेज के अंदर में, या मान सकते हो ये पॉइंट के अनुसार पांच पॉइंट लिख दिए। तो यहाँ पे कैटेगराइज किया इसको मिनिमम वेज के अंदर ये चीज़ें लिखनी है। अगर इसको जॉम्बी राइटिंग अगर आपने करनी है तो आप हेडिंग लगा के ऐसे लिखते जाओ जितने भी लिखने हैं। उसके अंदर में बेसिक आपको मतलब ये समझाना है जब भी आप आंसर लिखते हो कि आपको एक्चुअल के अंदर में समझ आया कैसे लिखते हैं, और आप कैटेगरी में डिवाइड करना आती है आपको। ह्यूमन बीइंग की एक खास कैपेबिलिटी है, वो है कैटेगराइजेशन, जिसको बोलते हैं स्टीरियोटाइपिंग। स्टीरियोटाइपिंग कैटेगराइजेशन एक ही बात है। तो जब हम कैटेगरी में चीज़ों को डालते हैं उसको जब हम अकेडमिक तरीके से जाते हैं, जितनी आप कैटेगरी में चीज़ें को डालोगे अपने ब्रेन में उतना आप कनेक्शन बना पाओगे उनको, मतलब उतना क्रिटिकली थिंक कर पाओगे। तो जब आप कैटेगरीज में डाल के उसको समझाते हो क्वेश्चन को, अपने आंसर उसका बताते हो, तो उससे आपकी अंडरस्टैंडिंग झलकती है, आपको कितना समझ आया चीज़ों के बारे में। फिर आता है डिले, पेमेंट के अंदर में डिले होना। सभी स्टेट के अंदर में ऑलमोस्ट डिले होता है, पंद्रह दिन बोला गया लेकिन पंद्रह दिन के अंदर में आपको पेमेंट नहीं मिलती। और इसमें से ये भी कोई मतलब छोटा मोटा डिले नहीं है। अगर सौ रुपये, अगर सौ लोगों को आपने पेमेंट करनी है तो उसमें से पचास से अस्सी परसेंट अलग अलग स्टेट के अनुसार पेमेंट में डिले देखने को मिलता है। और डिले तो देखने को मिलता है, अगर डिले होगा तो आपको बोला है कंपेंसेशन देनी जीरो पॉइंट फाइव परसेंट हर दिन के अनुसार, तो आप कंपेंसेशन भी नहीं देते, ठीक है। फिर इसके अंदर में फिफ्टी परसेंट आपको बोला गया हंड्रेड डेज़ का गारंटीड रोजगार मिलना चाहिए, लेकिन फिफ्टी परसेंट के करीब में मिलता है। अब ये स्टेट टू स्टेट वेरी करता है, कुछ में एट्टी परसेंट, कुछ में बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, उसके अनुसार वेरी करता है। प्लस बोला गया कि डीबीटी से पैसे पहुंचाओ सबको, उसके लिए क्या किया गया, जिन लोगों के पास में कागज़ वगैरह नहीं थे उनको बाहर निकाला गया, जेन्युइन जो जॉब कार्ड उनको डिलीट किया गया ताकि डीबीटी से पैसे भेजे जा सकें। अगर आपने डीबीटी से भेजना है तो आपका आधार कार्ड वगैरह बैंक के साथ में कनेक्टेड हो, डायरेक्टली अकाउंट में आएंगे। तो जिनके पास ये डॉक्यूमेंट नहीं थे उनको निकाला भी गया इससे, तो वर्कर को ये नुकसान हुआ। फिर कोविड का कुछ इंपैक्ट हुआ इसमें। अब ये क्वेश्चन पूछा गया कोविड के कंटेक्स्ट में रिसेंट के अंदर में, लेकिन यूपीएससी कोविड के कंटेक्स्ट में नहीं पूछेगी। और आप देखोगे काफ़ी सारे, अगर आप उस प्लेटफॉर्म पे जाके देखोगे उन्होंने कोविड को रिलेट करके कोविड को ज़्यादा उसमें डाल दिया है, तो कोविड के ऊपर क्वेश्चन नहीं पूछा गया, क्वेश्चन जर्नल पूछा गया जिसके अंदर में कोविड आपको थोड़ा सा लिख सकते थे। तो कोविड के टाइम में अभी काफ़ी सारी प्रॉब्लम हो रही है पेमेंट लेने के लिए। एक तो पेमेंट टाइम पे नहीं मिल रही, फिर आपको लॉन्ग डिस्टेंस जाना पड़ता है इंक्वायरी करने के लिए कि मेरी पेमेंट क्यों नहीं आई। उसमें से भी कुछ लोगों को ही इंक्वायरी वगैरह उनकी सॉल्व होती है, तो एक तो उनका वर्क जो काम कर सकते थे वो लॉस, ऊपर से टाइम का उनका लॉस हुआ। लेबर मार्केट में क्या प्रॉब्लम आ रही है, ये दूसरा पॉइंट आप लिखोगे दूसरे तरीके से। लेबर मार्केट में ये प्रॉब्लम आ रही है, इसके अंदर में जब आप काम करने लगोगे मनरेगा में तो एग्रीकल्चर लेबर की शॉर्टेज होती है। तो हमारे जैसे पंजाब महाराष्ट्र जो एग्रीकल्चरल स्टेट हैं उनके अंदर ऐसा देखा गया कि जब मनरेगा वगैरह जो है अगर उसके लोग शिफ्ट हो रहे हैं तो वहाँ पे जो मूव करते थे हमारे बिहार से यूपी से जो लोग मूव करते थे वर्क करने के लिए वो कम आएंगे। अगर वो कम आएंगे तो हमने देखा वो क्या करते हैं, स्टबल को बर्न कर देते हैं वर्कर की अगर कमी है तो वर्कर की कमी होगी तो ऑब्वियसली वेज भी इंक्रीज़ होगी, ज़्यादा वेज मांगेंगे एग्रीकल्चर लेबरर, उसके कारण एग्रीकल्चर के जो इनपुट कॉस्ट है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। अगर एग्रीकल्चर का इनपुट कॉस्ट इंक्रीज़ होता है तो उसका मतलब इन्फ्लेशन इंक्रीज़ होगी, रूरल एरिया के अंदर में फूड इन्फ्लेशन इंक्रीज़ होगी। फूड इन्फ्लेशन इंक्रीज़ होगी तो जो लो वेज मिल रहे हैं रूरल वर्कर को उसको और ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है उससे। तो एक बात आ गई ये। दूसरा ये अनस्किल्ड वर्कर है, इसमें कोई हाई स्किल्ड के लिए आपको प्रिपेयर नहीं करते, तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हमारा फिर नीचे रह जाएगा। प्लस अगर आप मनरेगा में काम कर रहे हो, आपका दोस्त मैन्युफैक्चरिंग में काम कर रहा है, कोई सर्विस में काम कर रहा है, तो आपको रिलेटिव डेप्रीवेशन का सामना करना पड़ेगा क्योंकि वो ज़्यादा कमाएंगे आप कम कमाओगे। प्लस आप कोई फ्यूचर के लिए तैयार नहीं हो रहे तो आपके लिए फ्यूचर के लिए कोई स्किल नहीं है, आप गड्ढा वगैरह खोदोगे तो उन सब चीज़ों से आप डैम वगैरह बना लोगे, छोटा मोटा काम करोगे, लेकिन एक्चुअल के अंदर में कोई आपके पास में मशीन चलाने का स्किल नहीं आ रहा क्योंकि नॉर्मल सा वर्क किया जा रहा है इसमें।
तो ये इसमें कुछ प्रॉब्लम थी जो कि हमने पाँच से दस पॉइंट लिखे, ये हमारा मेन था इसके अंदर में। उसके बाद आप, आपको वे फॉरवर्ड में पूरी राम कहानी लिखने की ज़रूरत नहीं है कि हाँ इसमें क्या सॉल्यूशन कर सकते हैं। सॉल्यूशन आपसे किसी ने नहीं पूछे, अगर पूछेंगे वो बोलेंगे क्रिटिकली एग्जामाइन करो इस इशू को, तो आप देख सकते हो हाँ इसको एग्जामाइन किया, उसके बाद में उसके आंसर लिखे। यहाँ पे कैटेगरी के लिए आपको बोला गया है प्रॉब्लम के बारे में फोकस करो, तो आप उसी के बारे में फोकस करोगे। अगर आपके पास में पॉइंट ना हो ज़्यादा तो आप कर सकते हो कि हाँ उसके अंदर में चार पॉइंट बीच में लिखे और फिर लास्ट के अंदर में कुछ और पॉइंट लिख दिए, लेकिन ये इसका मेन पॉइंट नहीं है। तो गवर्नमेंट ने कुछ स्टेप लेके रखे हैं, जैसे आधार लिंक्ड पेमेंट दे रही है गवर्नमेंट, आधार कार्ड को बैंक से कनेक्ट किया है ताकि फाइनेंशियल इंक्लूजन इंश्योर हो सके, डीबीटी गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है, जियो टैगिंग की जा रही है सेट की, ये किए जा रहे हैं। तो हमें कंटिन्यूसली इवेलुएट करना पड़ेगा ये जो ऊपर हमने मेथड अपना के रखे हैं इनमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। उसके अलावा मोर डिसेंट्रलाइजेशन करनी पड़ेगी, पीआरआई जो बॉडीज़ हैं उनको हमें और ज़्यादा साथ में लेके चलना पड़ेगा, उनको डिसेंट्रलाइज और ऑटोनोमस अप्रोच के साथ में आगे चलना पड़ेगा। तो इससे हम इसको कंक्लूड कर सकते हैं। अब इसके अंदर में कुछ अगर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देखनी हो तो इनके बारे में आप देख सकते हो। आधार लिंक पेमेंट ये गवर्नमेंट ने स्टार्ट किए थे मनरेगा को और अच्छा बनाने के लिए। एक्चुअली में हमारा जो लास्ट ईयर का इकोनॉमिक सर्वे था उसके अंदर में मनरेगा के ऊपर में सेपरेट चैप्टर था, उसके अंदर में ये सब चीज़ें लिखी थी और वहाँ से मैंने ये वाले पीछे वाला जो मटीरियल है ये उठाया हुआ है, तो वहाँ से ये काम आ सकता था। पिछले साल क्वेश्चन पूछा जा सकता था, अब हो सकता है इस साल क्वेश्चन आ जाए इसके ऊपर। मनरेगा वैसे भी अगर आप बोल सकते हो रूरल सेक्टर के लिए कोविड के टाइम में गेम चेंजर जो स्कीम है वो मनरेगा साबित हो रही है, अदरवाइज इतने सारे लोगों को कहाँ इंप्लॉयमेंट दोगे। उसके अलावा कुछ अदर इश्यूज भी हैं जिनको लिखा जा सकता है, लेकिन इस इशू में नहीं लिखना था उनको, बिकॉज इसमें रूरल वर्कर के बारे में पूछा गया था। तो क्या था इशू, इसमें ज़्यादा सेंट्रलाइजेशन कर दी गई है, जो लोकल बॉडीज़ हैं उनको उनकी काफ़ी वीक हो गई हैं वो। जैसे सेंटर से डायरेक्टली पेमेंट अकाउंट के अंदर आ रही है तो पंचायत की जो बॉडीज़ हैं उनके पास में पावर कम हो जाएगी। प्लस ये जो हमारे पास में एम आई एस सिस्टम होता है जिसके अंदर में हम मैनेजमेंट के लिए जो कॉरपोरेट में यूज़ करते हैं, या अगर आपने मैनेज करना है किसी पर्टिकुलर टास्क को तो उसके अंदर में मैनेजमेंट के लिए सिस्टम होता है कि कैसे उसको मैनेज करें। तो उसमें एक सेंट्रलाइज तरीके की मैनेजमेंट होती है रियल टाइम में, सेंटर कर देगा या स्टेट कर देगी। जो लोकल बॉडीज़ हैं वो सिर्फ मतलब एक तरीके से उनको बोला जाएगा कि आप ये काम करो, तो उनको वो काम करना पड़ेगा, उनको इस तरीके से एग्जीक्यूशन करो इसकी, उनके हाथ में कुछ भी नहीं होगा। तो ये प्रॉब्लम आ रही है इसके अंदर में, वीक कर दिया है लोकल गवर्नेंस को इसमें। फिर आया लोकल जो प्रायोरिटीज़ हैं उनके ऊपर ध्यान नहीं दिया जाता। तो लोकल एरिया में क्या किस चीज़ की आवश्यकता है उसके ऊपर ना ध्यान दे के एक लार्जर लेवल की पॉलिसी इंप्लीमेंट कर दी जाती है। जैसे इंटीग्रेटेड वाटरशेड प्रोग्राम हमारे पास है, ठीक है। तो इंटीग्रेटेड वाटरशेड प्रोग्राम के अंदर बोला गया कि छोटे छोटे जो वाटरशेड होते हैं, वाटरशेड ऐसा एरिया होता है हमारे पास में जो जहाँ से एक पर्टिकुलर अगर रिवलेट छोटी सी रिवर बह रही है तो उसमें पानी कहाँ से आ रहा है, ठीक है। जो कैचमेंट एरिया होता है छोटी सी रिवर की ट्रिब्यूटरीज का, उसको बोलते हैं वाटरशेड। जैसे यहाँ पे पहाड़ है इस साइड और इस साइड पहाड़ है, इसके बीच में इसको बोलेंगे वाटरशेड हम, ठीक है। और ऐसे ही एक और वाटरशेड यहाँ पे हो सकता है। तो ऐसे ही छोटे छोटे एरिया की मैनेज किया जाएगा। उसके अंदर बोला छोटे छोटे डैम बना दो इसमें, तो काफ़ी सारे एरियाज़ के अंदर में इन डैम की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन ऊपर से बोला कि इस टाइप के डैम बना दो तो सभी वही काम करने लग गए और वो डैम काफ़ी सारे मतलब वेस्टफुल हैं, वो ऊपर से बोला गया तो आप उनको कर रहे हो।
तो ये इसमें कुछ इश्यूज़ थे। इसके अलावा पीडीएफ आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और इसके बारे में बता सकते हो। हंड्रेड लाइक का टारगेट है, अगर अच्छे से चलता है तो हम इसको कंटिन्यू करेंगे, अगर नहीं चलता तो फिर हम इसको डिसकंटिन्यू करेंगे। और बाकी तो हमारा साइंस वाला काम चल ही रहा है, ठीक है। तो इसको देखेंगे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर में। Thank you.